नमस्कार, राजनीतिक खबरों के सबसे दिलचस्प ठिकाने में मैं रूपेश मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं। राजस्थान कांग्रेस के दिग्गज नेताओं की आज की तस्वीर देखकर मानो ऐसा लग रहा है जैसे कोई सियासी समझौता हुआ। जी हां, दरअसल जिस प्रकार से आज sachin Pilot और Ashok Gehlot जो कि एक दूसरे को एक दूसरे के सामने आने से कतराते हों, नजरें मिलाने से कतराते हों, और आखिर ऐसा क्या हुआ कि आज दोनों ही नेता हेलीकॉप्टर साझा कर रहे हैं। आपको बता दें कि ऐसी तस्वीरें लोकसभा चुनाव के वक्त देखने को मिली थी जब sachin Pilot और Ashok Gehlot एक साथ कैंपेनिंग किया करते थे, लेकिन उसके बाद आज ऐसी तस्वीर देखने को मिल रही है जब sachin Pilot और Ashok Gehlot एक साथ हेलीकॉप्टर साझा कर रहे हैं। दरअसल इसे क्या कहा जाए, या सियासी समझौता या फिर सियासी मजबूरी। दरअसल आज के इस तस्वीर को समझने के लिए पूरे पीछे का एपिसोड समझना होगा। दरअसल पिछले तकरीबन सप्ताह भर से दिल्ली में चहलकदमी राजस्थान के नेताओं की बढ़ गई थी। मुख्यमंत्री गहलोत के बेहद करीबी नेता और मुख्य सचेतक महेश जोशी ने सबसे पहले Ajay Maken से दिल्ली में मुलाकात की थी और इसी दरमियान खबर आती है कि जो 19 विधायक जो थे, जो बाड़ेबंदी के वक्त sachin Pilot के साथ मानेसर गए हुए थे, उनको लेके जो उनको अयोग्य घोषित करने को लेके जो एक एसएलपी दायर की गई थी उसको वापस लेने का फैसला महेश जोशी की ओर से किया गया, जिसके बाद से मानो सभी बातें बनने लगी हों और पायलट गहलोत के सियासी रिश्ते में जो कड़वाहट है वो दूर होने लगी हो, क्योंकि एकाएक इतना परिवर्तन आना, दोनों नेताओं का एक साथ किसान सम्मेलनों में शिरकत करना जाहिर तौर पर अपने आप में बड़ा संदेश दे रहा है। दरअसल यह भी इसके पीछे कहा जा रहा है कि कांग्रेस आला कमान, प्रदेश प्रभारी Ajay Maken और GovindSinghDotasra समेत तमाम नेताओं को इस बात का आभास हो चुका था कि यदि इसी प्रकार का गतिरोध चलता रहा और sachin Pilot की इसी तरीके से नजरअंदाजी चलती रही तो जाहिर तौर पर उपचुनाव पे इसका खामियाजा कांग्रेस पार्टी को उठाना पड़ सकता है। लिहाजा कहा जा सकता है कि तमाम सियासी समीकरणों को साधते हुए अंततः आला कमान की ओर से, प्रदेश प्रभारी Ajay Maken की ओर से यह फैसला लिया गया कि पायलट और Ashok Gehlot जब एक साथ हेलीकॉप्टर में शेयर करते हुए जब सम्मेलन में शिरकत करेंगे तो एक सकारात्मक संदेश जाएगा, एक एकता का मैसेज जाएगा।
क्योंकि उपचुनाव अब सिर पर है, कभी भी तारीखों का ऐलान हो सकता है और जिन चार सीटों पर उपचुनाव होने वाले हैं, जाहिर तौर पर यह कांग्रेस पार्टी के लिए प्रतिष्ठा का प्रश्न है, क्योंकि इन चार सीटों में से सिर्फ एक सीट ऐसी है जहां भारतीय जनता पार्टी के विधायक थे, किरण माहेश्वरी वहां से विधायक थी, बाकी तीन सीटें कांग्रेस पार्टी के पास थी। और जाहिर तौर पर यदि ये विधानसभा उपचुनाव के जो परिणाम हैं यदि कांग्रेस पार्टी के पक्ष में नहीं आते हैं तो जाहिर तौर पर भारतीय जनता पार्टी को एक बड़ा मौका मिल जाएगा। लिहाजा कांग्रेस पार्टी इस मौके को नहीं गंवाना चाहती है और आज जो सभाएं कांग्रेस पार्टी की ओर से आयोजित हो रही हैं मातृकुंडिया में, बीदासर में, वो भी उपचुनाव के मद्देनजर ही एक कैंपेनिंग का आगाज किया जा रहा है। लेकिन खुशी की बात यह है कि sachin Pilot और Ashok Gehlot मिलकर एक साथ इस कैंपेनिंग का आगाज कर रहे हैं। लेकिन बात यही है और जो बार होता है वो यही खड़ा होता है कि आखिर जो दोनों के बीच में जो सियासी समझौता हुआ है वो आखिर कब तक चलेगा, क्योंकि जब राहुल गांधी दो दिवसीय प्रदेश के दौरे पर आए थे उस दरमियान कैसी तस्वीर बनी थी, कैसे sachin Pilot की नजरअंदाजी की गई थी, वो किसी से छिपा नहीं है। तमाम लोगों ने उन तस्वीरों को देखा है। उसके बाद से पायलट समर्थक और जो पायलट कैंप के नेता थे उनके अंदर एक रोष प्रकट हो गया था, उनके अंदर एक रोष भर गया था इस बात को लेके कि उनके नेता की नजरअंदाजी की जा रही है। लेकिन जिस प्रकार से एक बार फिर से दोनों नेताओं को एक जाजम पर लाने की जो कवायद की गई है वो जाहिर तौर पर इस ओर इशारा कर रही है कि कहीं ना कहीं आला कमान की ओर से एक प्लानिंग तैयार की गई है कि दोनों नेताओं के बीच में जो, जो दरारें हैं, जो कड़वाहट है, उनको दूर किया जाए। लेकिन अब देखना यह होगा कि आला कमान ने तो पहल पहले भी की थी, तब भी कैसी तस्वीर बनी वो किसी से छिपी नहीं है। लेकिन इस बार जो कोशिश एक एकता की कांग्रेस पार्टी की ओर से की जा रही है वो सफल हो पाती है या नहीं हो पाती है, ये देखने वाली बात होगी। नमस्कार।